हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X six Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को आप खाली कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन का storage खाली करना है तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की ना गैलरी को ओपन कर लेना है। मोबाइल फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखी है ना, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो आपको पर, परमानेंट डिलीट करनी है, जिससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसका अगला काम करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप हैं इन सभी ऐप को रीसेट करना है। कैसे, देखिए आप अपने मोबाइल फ़ोन का कोई सा भी ऐप उंगली से दबा के रखिए, आपका ये छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ये ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, ऐप इन्फो पर टैप करना है या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको storage का ऑप्शन टैप करना है, इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज में ना ओके करना है, आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद दोबारा से नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है, आपका ये पेज आता है डिलीट ऑल डेटा का, इसे ओके करना है। आपका इस बार यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको मोबाइल फोन के सभी ऐप को रीसेट करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन में जितने भी फालतू के ऐप्स हैं, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फोन में इस्तेमाल नहीं करते उन सभी फालतू के ऐप्स को अनइंस्टॉल कर देना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन में काफी सारे ऐसे ऐप्स होते हैं जिनके अंदर आपको ना बैकअप सेटिंग मिलेगी। ठीक है, तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपने फोन की गैलरी को ओपन करता हूँ। फोन की गैलरी में देखिए राइट साइड की टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर है, इसे टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। अगर आपकी बैकअप सेटिंग यहाँ पे चालू रहती है तो इसके ठीक नीचे यहाँ पे ऑन की जगह ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है, जैसे मैंने बैकअप सेटिंग को बंद करके रखा हुआ है। ठीक है, इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप के अंदर बैकअप सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। ठीक है, यहाँ पर देखिए मैं ऐप्स की बैकअप सेटिंग को इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर ये बैकअप सेटिंग चालू रह जाती है ना तो इससे हमारे फोन का internal storage जल्दी जल्दी फुल हो जाता है, तो इसलिए आपको इन बैकअप सेटिंग को बंद रखना है जिससे आपके फोन का storage खाली रहेगा। ठीक है, अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, तो आपको जो है ना नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाएगा फैक्ट्री रीसेट का, ये वाला फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज में ना सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है, इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए और फालतू का डेटा आपको फ़ोन में छोड़ देना है। रीसेट करने से फालतू का डेटा डिलीट हो जाएगा। ठीक है, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करना है, इससे आपके फ़ोन का storage खाली रहेगा। ठीक है।